देखिए, ये जो है अब हम लोग का चैप्टर ये स्टार्ट कर रहे हैं, ध्यान से सुनिए। इसमें हम लोग को ध्यान ये देना है, सबसे पहले तो हम लोग अपनी कॉपी में, कॉपी में हम लोग सबसे पहले डेट लिखेंगे, ठीक है। आप आराम से जो भी आपके मन में प्रॉब्लम हो, शंका हो, समाधान हो, आप आराम से पूछिए, पूछने में गड़बड़ी नहीं करना है, ठीक है। आराम से आप पूछिए। सबसे पहले डेट लिखेंगे, आज का डेट क्या लिखा हुआ है, और ये बायोलॉजी लिख लेंगे, ठीक है, बायोलॉजी, और बगल में डीकेपी लिख लेंगे, टीचर का नाम दिनेश कुमार पांडे। ये चैप्टर लिखेंगे, चैप्टर नंबर कौन सा लिखा हुआ है यहाँ पे, टू, और इसका नाम क्या है, इसका नाम है Biological Classification. इसके पहले हम लोगों ने चैप्टर फर्स्ट में पढ़ा था कि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है, living organism, living organism one point कितना है, 1.7 टू 1.8 मिलियन है, मतलब 17 लाख के आसपास जो है ये है, या 18 लाख के आसपास हैं। तो इतने सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं हमारे अर्थ पे। ये जो डाटा है 1.7 मिलियन या 17 लाख 18 लाख, ये डाटा वो डाटा है जिसके बारे में हम लोग जानते हैं। साइंटिस्ट ने जिसके बारे में कहा है कि ये प्लांट है, ये एनिमल है, ये बैक्टीरिया है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। जो साइंटिफिक नेम दिया गया है वो इतना है, लेकिन इससे 4 से 5 गुना ज़्यादा एनिमल प्लांट हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म जिसके बारे में हम लोग नहीं जानते हैं या उसके ऊपर अभी खोज चल रहा है। तो इतने सारे जो एनिमल प्लांट है, तो सबसे पहले एरिस्टोटल ने जो है प्लांट को 3 कैटेगरी में बांटा था। एरिस्टोटल, उन्होंने हर्ब, सर्ब और ट्री में डिवाइड किया था। हम लोग जानते हैं कि जो छोटे घास वगैरह जैसे हैं वो हर्ब हैं, जो झाड़ी नुमा है थोड़ा बड़ा है वो सब्स के कैटेगरी में आता है, और जो लंबे लंबे हैं वो पेड़ पौधे वो ट्री बोलते हैं उसको। इसके बाद एरिस्टोटल ने एनिमल के बारे में बताया कि दो तरह के एनिमल होते हैं। एक एनिमल वो होता है जिसमें रेड ब्लड सेल होते हैं और दूसरा वो होता है जिसमें no red, red blood cell. एक with red blood cell and with no red blood cell. इसके बाद जो है क्लासिफिकेशन जो दिया गया वो लीनियस के द्वारा दिया गया। लीनियस के द्वारा, लीनियस ने टू किंगडम क्लासिफिकेशन दिया।
लीनियस ने टू सिस्टम Classification दिया, इसमें इन्होंने कहा एक प्लांटी किंगडम दिया और दूसरा एनिमल एनिमेलिया किंगडम दिया। तो लीनियस ने दो किंगडम दिया, प्लांटी और एनिमेलिया किंगडम दिया। लेकिन इसके अलावा जो है बहुत सारी कंफ्यूजन आ जा रही थी कि केवल प्लांट और एनिमल, जैसे कि फंगस है आपका, फंगस रोटी वगैरह दो तीन दिन के लिए छोड़ दें हम लोग तो उसके ऊपर वाइट और ब्लैक पैचेस आ जाते हैं, वो फंगस है। तो फंगस को हम लोग किसके भीतर रखेंगे, प्लांट के भीतर रखेंगे या एनिमल के भीतर रखेंगे? ये बहुत सारी कंफ्यूजन आने लगी। तो बाद में जो है एक साइंटिस्ट थे, उनका नाम था आर एच विटिकर। तो उन्होंने 1969 में क्लासिफिकेशन दिया, उसको बोलते हैं फाइव सिस्टम Classification. जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूं वन बाई वन आपको यहाँ पे आके ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करनी पड़ेंगी। अगर प्रॉब्लम है तो आप पूछ लेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो फाइव सिस्टम Classification किसने दिया? आर एच विटेकर ने दिया। फाइव सिस्टम Classification कब दिया गया? 1969 में दिया गया। इसमें क्या-क्या फाइव सिस्टम Classification दिया गया? एक मिनट, क्या-क्या दिया गया इसमें? मोनेरा दिया गया, प्रोटिस्टा दिया गया, फंजाई दिया गया, प्लांटी दिया गया और एनिमेलिया दिया गया। इसको बोलते हैं हम लोग फाइव सिस्टम Classification को kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। तो ये फाइव सिस्टम Classification है। तो ये जो Five Kingdom Classification है, सबका क्या-क्या करेक्टर है उसके लिए हम लोग पहले लिखते हैं किंगडम का नाम, kingdom Monera, kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। ये लिख लिया हमने। अब जो है कैरेक्टर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इस साइड में कि किस तरह का सेल टाइप है, किस तरह का सेल वॉल है, किस तरह का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, किस तरह का ऑर्गेनाइजेशन है, किस तरह से न्यूट्रिशन करता है। तो फर्स्ट हम लोग लेके चलते हैं सेल टाइप में मोनेरा के बारे में। तो सेल जो है हम लोग जानते हैं कि सेल दो तरह के होते हैं। एक सेल जो है जिसमें कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है और एक सेल जो है जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है। तो जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है उसको प्रोकैरियोटिक सेल बोलते हैं और जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है उसको यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। ये चीजें जानते हैं ना हम लोग। जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है उसको प्रोकैरियोटिक सेल कहते हैं। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता है या फिर न्यूक्लियस नहीं होता है, या फिर हम लोग बोलेंगे वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं होता है।
तो सेल टाइप किस तरह का सेल टाइप है? तो मोनेरा जो है ये किस तरह का है? प्रोकैरियोटिक है, मतलब इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होगा या ऑर्गेनाइज न्यूक्लियस नहीं होगा। प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा किस तरह का है? ये यूकैरियोटिक है, यानी कि इसमें न्यूक्लियस आपका होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगा। फंजाई कैसा है? ये भी यूकैरियोटिक होगा आपका। प्लांटी कैसा है? ये भी आपका यूकैरियोटिक होगा। और एनिमेलिया क्या है? ये भी आपका यूकैरियोटिक होगा। अब हम लोग देखते हैं सेल वॉल। सेल वॉल, ठीक है, जो प्लांट सेल आपके होते हैं, प्लांट सेल होते हैं, उसमें सेल वॉल होता है। उसमें क्या होता है? सेल वॉल होता है। लेकिन एनिमल सेल जो है उसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, उसमें सेल वॉल नहीं होता है। तो सेल वॉल में जो है यहाँ पे जो मोनेरा है उसमें नॉन सेलुलोजिक आपका सेल वॉल होता है। सेल वॉल होता है लेकिन सेलुलोज का नहीं बना होता है, नॉन सेलुलोजिक होता है। क्या चीज का बना होता है? तो पॉलीसेकेराइड और अमीनो एसिड का बना होता है। अब किंगडम प्रोटिस्टा में देखते हैं तो cell wall present in some, कुछ कुछ ऑर्गेनिज्म में जो है सेल वॉल प्रेजेंट होता है। और किंगडम फंजाई में जो है सेल वॉल जो बना होता है वो काइटिन का बना होता है। क्या चीज का बना होता है? काइटिन का बना होता है। प्लांट में जो सेल वॉल बना होता है वो सेलुलोज का बना होता है। एनिमेलिया में जो सेल वॉल होता है वो एब्सेंट होता है, उसमें सेल वॉल नहीं होता है। अब आगे है ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो nuclear membrane prokaryotic and eukaryotic के आधार पे यहाँ क्या है, नहीं होगा, या क्या है यहाँ पे होगा। फंजाई में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगा, यहाँ भी प्लांटी में होगा और यहाँ पे भी आपका होगा ये। अब ये जो है ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, सेल लेवल का है कि टिश्यू लेवल का है कि ऑर्गन लेवल का है कि ऑर्गन सिस्टम का है, इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और न्यूट्रिशन कैसे होता है, ऑटोट्रॉपिक होता है अपने से बनाता है खाना, या हेटरोट्रॉपिक दूसरे से लेता है, ये दो पॉइंट के बारे में हम लोग दूसरे दिन डिस्कस करेंगे। अभी हम लोगों ने देखा कि सबसे पहले अरिस्टोटल ने प्लांट को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया, हर्ब्स, हर्ब्स एंड ट्री में, फिर एनिमल को विथ रेड ब्लड सेल और no red blood cell. Linnaeus ने क्या किया, ज्यादा साइंटिफिक वे में इन्होंने दिया क्लासिफिकेशन, टू सिस्टम क्लासिफिकेशन दिया, प्लांटी और एनिमेलिया। बाद में जो देखा गया कि टू किंगडम में सारे एनिमल जो है वो क्लासिफाई नहीं हो पाते हैं, ना प्लांट में वो जा पाते हैं ना एनिमल में। तो five system classification R H Whittaker के द्वारा दिया गया, 1969 को दिया गया, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी और एनिमेलिया।
यहाँ पे सारे के कैरेक्टर लिखे हुए हैं, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में ये सारे को डिस्कस करेंगे। किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, कोई बता सकते हैं जो अभी तक बताया? एक आदमी हाथ उठाइए।